हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Udit Narayan Vishwakarma और स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल Udit Pharmacy पे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूपी के top pharmacy college के बारे में। जैसे कि हम पिछली वीडियो में बात किए थे इंडिया के top pharmacy college के बारे में, लेकिन आप लोग का बहुत ज़्यादा यहाँ पे कमेंट है कि यूपी के top pharmacy college के बारे में आप हमें बताइए। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं फ्रेंड्स कि अगर आप डी फार्मा फर्स्ट ईयर में हैं या फिर डी फार्मा करने की प्लान बना रहे हैं, सो आपके लिए हम लेकर के आए हैं डी फार्मा फर्स्ट ईयर का कंप्लीट वीडियो लेक्चर। तो अगर आप वीडियो लेक्चर कोर्स में ज्वाइन होना चाहते होंगे, अगर आपको कोचिंग करने में प्रॉब्लम हो रही है या फिर समझने में प्रॉब्लम हो रही है, सो आप ज्वाइन हो सकते हैं। कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जहां पर आपको डी फार्मा फर्स्ट ईयर का कंप्लीट वीडियो लेक्चर मिलेगा, जो कि हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में होगा। जो भी आपका डाउट है, डाउट पे अलग से बात किया जाएगा, यहाँ पे डाउट सेशन रहेगा और आप डायरेक्ट यहाँ पे व्हाट्सअप कॉल या फिर जो है टेलीग्राम ग्रुप के माध्यम से जो भी आपका प्रॉब्लम है वह भी आप पूछ सकते हैं। तो अगर आप कोर्स में ज्वाइन होना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में लिंक एंड कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा, वहां से आप और डिटेल ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं यूपी के top pharmacy college के बारे में।
वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक डिस्क्लेमर आप सभी के लिए कि ये वीडियो किसी प्रकार की स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि मैं ये जो रैंक दिखा रहा हूँ ये इन कॉलेज से मुझे कुछ पैसे मिले हैं इसलिए मैं सबसे पहले पे इस कॉलेज को दिखा रहा हूँ। ये एक Nirf की वेबसाइट है, वहाँ से मैं इस कॉलेज की लिस्ट को उठाया हूँ, जो कि आप खुद भी ये देख सकते हैं, जिसका मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूँगा। अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं 2020 के जो इंडिया में रैंक किए थे कॉलेज यूपी के, यानी कि अगर आप उत्तर प्रदेश में एक बेटर कॉलेज की तलाश में हैं तो आपके लिए ये जो national institute of paramedical education and research Raebareli है, जो कि लखनऊ सिटी में है, ये उत्तर प्रदेश में पड़ता है, ये आपके लिए एक बेस्ट कॉलेज हो सकता है, क्योंकि इसका जो स्कोर था वो यहाँ पे देख सकते हैं कि 54.99 था ऑल ओवर इंडिया में, जो कि 18 रैंक पे ये था। यानी आप ये मान सकते हैं कि ये कॉलेज इंडिया में 18वें नंबर का कॉलेज है। ठीक, इसके बाद दूसरा नंबर पे मेरा 2020 के अकॉर्डिंग जो यहाँ पे है यह है एमिटी यूनिवर्सिटी नोएडा, जो कि ये गौतम बुद्ध नगर में है और ये उत्तर प्रदेश सिटी में पड़ता है। और इसका जो स्कोर था यहाँ पे 54.49, जो कि 21 नंबर पे टोटल इंडिया में ये रैंक कर रहा था 2020 के अकॉर्डिंग। ठीक, इसके बाद हमारा इंटीग्रल यूनिवर्सिटी है, जो कि लखनऊ सिटी में है, कुर्सी रोड में इसका लोकेशन है। ठीक, इस यूनिवर्सिटी में मैं खुद विजिट किया हूँ, गया हूँ। और ये जो है उत्तर प्रदेश का सिटी है, जैसा कि आप सभी को पता है लखनऊ। और ये 43.79 इसका जो है आपका स्कोर था, जो कि 46 पॉइंट पे इंडिया में रैंक कर रही थी।
इसके बाद मेरा जो है यहाँ पे तीसरा नंबर का कॉलेज है Noida institute of engineering and technology pharmacy institute है, जो कि ग्रेटर नोएडा में है और ये Uttar Pradesh सिटी में है। 42.46 इसका जो है स्कोर है और 49 रैंक था टोटल ऑल ओवर इंडिया में। इसके बाद सम Himwant institute of agriculture technology and science जो है ये इलाहाबाद सिटी में है, अब प्रयागराज हो गया बेसिकली, जो कि Uttar Pradesh जो है में है और यहाँ पे 41.05 इसका जो है स्कोर था और रैंक था 56 ऑल ओवर इंडिया में। तो ये कॉलेज आपके लिए बेस्ट हो सकते हैं 2020 के अनुसार। अब हम बात करते हैं 2019 यानी उससे पिछले में कौन-कौन इसमें से कॉलेज आते हैं, तो इसका आप डायरेक्ट स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब हम आते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे और बात करते हैं 2019 में। तो 2019 में देख सकते हैं कि एमिटी यूनिवर्सिटी जो है ये भी रैंक कर रही थी और इंटीग्रल यूनिवर्सिटी था ये भी रैंक कर रहा था और ये है ये भी रैंक कर रहा था। तो ये तीन मतलब दो यूनिवर्सिटी और एक जो ये आपका इंस्टीट्यूट ये आपके लिए बेस्ट हो सकते हैं। 25 में आपका एमिटी यूनिवर्सिटी थी और यहाँ पे 40 में जो है इंटीग्रल और सम हिमवंत जो है ये 58 में, क्योंकि ये 2020 में 19 में भी था और 2020 में भी ये कॉलेज आए हैं, तो ये दी बेस्ट हो सकते हैं उससे भी, क्योंकि 2020 में कुछ ज़्यादा कॉलेज आ गए हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट बात करते हैं, इसका सब स्कोर आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक, कितना कितना स्कोर था इन कॉलेजेस का। और जो है सभी Uttar Pradesh के कॉलेज हैं, आप सभी को पता ही है, गौतम बुद्ध नगर में, लखनऊ में और इलाहाबाद में, जैसा कि हम पहले ही बात कर चुके हैं इन कॉलेजेस के बारे में। अब आते हैं 2018 में। तो 2018 में देख सकते हैं कि मात्र ये दो यूनिवर्सिटी जो है Nirf के वेबसाइट पे शो कर रही हैं, जो वहाँ पे फार्मेसी में दिया हुआ है, और एक 33 पे थी और एक 36 पे। इसका स्कोर यहाँ से आप देख सकते हैं। और इन सब के बारे में आपको पता ही है कि गौतम बुद्ध में, गौतम बुद्ध नगर में है और ये जो है आपका इंटीग्रल लखनऊ में है। 2017 में हम बात करें, 2017 में भी इंटीग्रल यूनिवर्सिटी टॉप की थी। तो अभी तक जो मेरे नज़र में है इंटीग्रल यूनिवर्सिटी सबसे बेस्ट, क्योंकि ये हमेशा आई है। लेकिन 2017 में नहीं तो एमिटी यूनिवर्सिटी थी, नहीं तो इंटीग्रल। यहाँ पे एक और नया कॉलेज था जो कि 2017 में और 18 में और 19 में नहीं है। तो इस कॉलेज को हम मान सकते हैं कि पहले ये कॉलेज बेस्ट हुआ करता था, लेकिन अब ये बेस्ट नहीं है, जिसका नाम है Raj Kumar Goyal institute of technology pharmacy. लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि और जो कॉलेज हैं वो बेस्ट नहीं है। ये कुछ कॉलेज जो कि Nirf के वेबसाइट पे शो हुए थे, वहाँ से मैं डायरेक्ट कलेक्ट किया हूँ। मैं अपना बहुत ज़्यादा एफर्ट नहीं लगाया हूँ इन कॉलेज को सर्च करने में। आप ये बोल सकते हो कि मैं वेबसाइट से डायरेक्ट लिया हूँ, मात्र आपके लिए मैं चीज़ों को आसान किया हूँ ताकि आप आसानी से समझ सकें। तो ये कुछ यूनिवर्सिटी हैं 2016 की देख सकते हैं, एक इंस्टीट्यूट, 2017 में एक यूनिवर्सिटी इंटीग्रल, और दो हज़ार अट्ठारह में दो यूनिवर्सिटी और यहाँ 2019 में आप सबने देखा ही कि तीन यूनिवर्सिटी थी और 2020 में आप सब यहाँ पे देख सकते हैं कि इतना आपका institute total all over India में जो है रैंक किए थे, जो कि अपने Uttar Pradesh के थे। हालांकि ऑल ओवर इंडिया पे मैं एक और वीडियो बनाया हूँ, तो आप पिछली वीडियो इधर एक आई बटन में लिंक आ रही होगी, यहाँ पे करके आ रहा होगा आपको। यहाँ जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि ऑल ओवर इंडिया में कौन-कौन सी इंस्टीट्यूट जो है टॉप की हैं। टॉप 75 इंस्टीट्यूट या फिर यूनिवर्सिटी का मैं उसमें नाम बताऊं जो कि टोटल फार्मेसी के हैं। तो I hope कि ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि यह रिसर्च और यह कॉलेज आपको अच्छा लगेंगी और आप कॉलेज में जाना चाहते हैं, एडमिशन लेना चाहते हैं तो सभी कॉलेज का लगभग प्रोसेस सेम है। उससे रिलेटेड मेरे इस Udit Pharmacy चैनल पे काफ़ी वीडियोज मिल जाएंगी, आप उन वीडियो को देख सकते हैं जो ए के टी यू से एफिलिएटेड है या फिर U P S double E entrance exam के थ्रू जा सकते हैं, या फिर आप डी फार्मा में जाना चाहते हैं उस कॉलेज में तो यहाँ पे यू पी एस डबल यानी कि J double E C U P यानी joint entrance exam U P polytechnic, U P polytechnic group E entrance exam के थ्रू कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। इससे रिलेटेड काफ़ी जानकारी और सभी जानकारी इस चैनल पे मिल जाएगी, तो आप चैनल पे जाकर के विजिट कर सकते हैं। I hope कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन जो आएगा उसको ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को बाय बाय।